हाय, मैं प्रशांत, आप सभी का अपने YouTube channel Equity2Commodity में स्वागत करता हूं। तो आज हम इस वीडियो में देखेंगे कि कैसे आप कम पैसे में ऑप्शंस को सेलिंग कर सकते हैं। जनरली ऑप्शंस को सेल करने में या फिर ऑप्शंस को राइटिंग करने में हमें अच्छे खासे पैसे की रिक्वायरमेंट होती है। अगर आपके पास लाख से ज़्यादा पैसा है Demat account में तभी आप ये सब काम कर सकते हैं, नहीं तो उससे नीचे है तो आप OPTION SELLING नहीं कर सकते। लेकिन इस वीडियो में आपको शॉर्टकट बताने जा रहा हूँ, वो तरीका बताने जा रहा हूँ जिसके जरिए अगर आपके पास कम पैसा भी है, बहुत कम कैपिटल भी है, फिर भी आप यहाँ पे ऑप्शंस को सेल कर सकते हैं और OPTION SELLING का जो बेनिफिट है वो आप यहाँ पे ले सकते हैं। तो चलिए देखते हैं कि कैसे हम कम पैसे में ऑप्शंस को सेल कर सकते हैं और उसको हम सीखते हैं। तो यहाँ पे अगर आपको OPTION SELLING करना है तो आपको मार्केट को लेके क्लियर व्यू जनरेट करना पड़ेगा, आपको मार्केट को लेके एक डायरेक्शन के पीछे जाना पड़ेगा। और अगर आप गलत हुए तो यहाँ पे नुकसान के भी चांसेस हैं और यहाँ पे ऐसा नुकसान होता है जो कि आपको बर्बाद कर सकता है। एक ट्रेड आप गलत लेंगे, आपका Demat account जितना पैसा वो सारा का सारा खाली हो सकता है। इसलिए यहाँ पे एक्यूरेसी के चांसेस आपको इंक्रीज करने पड़ेंगे, आपको यहाँ पे सही ट्रेड फाइंड करना पड़ेगा और ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल आपको इंक्रीज करना पड़ेगा। उस लिहाज से अगर आप कर सकते हैं तभी आप OPTION SELLING कीजिए, अदरवाइज OPTION SELLING आप मत कीजिए। तो यहाँ पे हम एक रैंडम सा एग्जाम्पल लेके आपको समझाते हैं। अगर यहाँ पे देखिए मार्केट का व्यू यहाँ पे दो हो सकता है, मार्केट अभी आपका 16,400 के लेवल पे ट्रेड कर रहा है। अब यहाँ पे कुछ लोगों को लग सकता है कि मार्केट यहाँ से ऊपर जाएगा और कुछ लोगों को लग सकता है कि मार्केट यहाँ से नीचे जाएगा। जो सेंटिमेंट अभी मार्केट का नीचे साइड की तरफ है, तो यहाँ पे हम सोच रहे हैं कि मार्केट यहाँ से नीचे साइड की तरफ जाएगा। जब मार्केट नीचे जा रहा तो यहाँ पे हमें क्या करना है, हमें सेलिंग करना है या फिर राइटिंग करना है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम कॉल ऑप्शंस को सेल करना प्रेफर करेंगे। ठीक है, जब मार्केट नीचे जाता है तो हम कॉल ऑप्शंस को सेल करना प्रेफर करते हैं। अब यहाँ पे हम कौन सा कॉल OPTION SELL करेंगे, हम देखेंगे कि ऊपर में कहाँ पे रेसिस्टेंस लेवल है, उसका कॉल OPTION SELL करना प्रेफर करेंगे। तो इसके ऊपर अगर हम बात करें तो 16,500 एक रेजिस्टेंस लेवल है, 16,800 एक रेजिस्टेंस लेवल है और 17,000 ये भी आपका एक रेजिस्टेंस लेवल है। जो सबसे ऊपर है वो सबसे सेफ माना जाता है, वहां पे हमें प्रीमियम कम मिलता है यानी प्रॉफिट कम मिलेगा, लेकिन वो ज़्यादा सेफ माना जाता है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, रैंडमली हम 17,000 के कॉल ऑप्शंस को यहाँ पे हम सेल करना प्रेफर करेंगे। तो इसको मैं आपको बता देता हूँ, इस ऑप्शंस को अगर आप सेल करोगे तो आपको 80,000 से लेके 1 लाख तक का मार्जिन लग जाता है। अगर आप एक्सपायरी के आसपास करोगे तो यहाँ पे ज़्यादा मार्जिन लगता है। तो इसको आप कम मार्जिन में कैसे सेल कर सकते हो, चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे हम Zerodha के काइट प्लेटफॉर्म में आए और इसको आप कोई भी ब्रोकर में कर सकते हो, Zerodha में कर सकते हो, Upstox में कर सकते हो, Angel Broking में कर सकते हो। ये जनरली आपका इंडिया का टॉप 3 डिस्काउंट ब्रोकर है और ये तीनों आपको ब्रोकरेज भी कम लेता है।
तो इन तीनों में आप ये काम करोगे तो आसानी से कर सकते हो और ये सब चीज़ का एग्जांपल आपको बहुत जगह मिल जाएगा। ये सारा आपका यूजर फ्रेंडली भी है। तो अगर आपका Demat account इन तीनों में से किसी में है तो ठीक है, नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया, उस लिंक पे क्लिक करके आप इन तीनों में Demat account भी ओपन कर सकते हो और ये काम आसानी से कर सकते हो। चलिए देखते हैं ये काम हम कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम 17,000 के कॉल ऑप्शंस को SELL करते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हम 17,000 के कॉल ऑप्शंस को ऐड करते हैं 12 मई वाले एक्सपायरी में, यानी अगला जो वीकली एक्सपायरी है वहां पे हम ऐड करते हैं। इसको हम क्या करते हैं, इसको यहाँ पे हम SELL करते हैं, देखते हैं यहाँ पे हम कितना मार्जिन लगता है। तो इसको यहाँ पे हमने SELL किया। अब देखिए यहाँ पे हमें मार्जिन कितना लग रहा है, मार्जिन यहाँ पे लग रहा है मुझे 75,000 के करीब। तो इसको हम कम मार्जिन में कैसे SELL कर सकते हैं वो मैं आपको जस्ट अभी बताने जा रहा हूं। लेकिन अगर आप यहाँ पे लाइव मार्केट में इसको एग्जीक्यूट करने जाओगे तो यहाँ पे आपको 1 लाख तक का भी मार्जिन लग जाता है अगर आप एक्सपायरी के नज़दीक जा रहे हो तो। तो यहाँ पे एटलीस्ट आपके Demat account में 1 लाख का फंड होना चाहिए, तब आप इस तरह के कॉल को एग्जीक्यूट कर सकते हो, आप ऑप्शंस को SELL कर सकते हो। लेकिन इसको आप कम पैसे में कैसे कर सकते हैं, तो यहाँ पे आपको एक चीज करना पड़ेगा, जो भी आपने कॉल OPTION SELL किया उससे थोड़े से दूर वाले, जिससे आपको ज़्यादा कोई फर्क ना पड़े, उसको यहाँ पे आप बाई कर लीजिए। यानी सपोज that यहाँ पे हमने 17,000 के कॉल ऑप्शंस को SELL किया, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इससे बहुत दूर यानी 17,400 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर लेंगे। चलिए देखते हैं उसको बाई करने के बाद यहाँ पे क्या होता है। तो यहाँ पे अब हम 17,400 के कॉल ऑप्शंस को बाई करते हैं। उसको हम बाई करेंगे, उसको हम SELL नहीं करेंगे। यहाँ पे हमने 17,000 के कॉल ऑप्शंस को SELL किया था और यहाँ पे हम 17,400 के कॉल ऑप्शंस को SELL करेंगे, सेम एक्सपायरी 12 मंथ वाले एक्सपायरी में। तो यहाँ पे हम इसको क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसको बाई कर रहे हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने ऐड कर दिया। अब यहाँ पे देखिए जो हमें मार्जिन लग रहा था आपका 75,000 के करीब, वो मार्जिन अब घट के कितना रह गया, 34,000 के करीब। यानी अब आप सेम ऑप्शंस को कितने में SELL कर रहे हैं, सेम ऑप्शंस को SELL कर रहे हैं आप यहाँ पे 34,000 पे। यानी यहाँ पे आपका मार्जिन कम हो गया, लेकिन प्रॉफिट में ज़्यादा कोई अंतर नहीं हुआ। पहले यहाँ पे मुझे 13 पॉइंट का प्रॉफिट मिल रहा था, अब मुझे यहाँ पे मिलेगा 10 पॉइंट का प्रॉफिट। यानी प्रॉफिट में ज़्यादा कोई अंतर नहीं हुआ है, लेकिन हमें जो मार्जिन था वो लगभग आपका बहुत कम हो गया, हाफ से भी कम हो गया, लगभग 1.5 गुना मार्जिन यहाँ पे कम हो गया है। तो इस तरीके से आप कम मार्जिन में ऑप्शंस को SELL कर सकते हो। तो यहाँ पे आपने देख लिया कि कम पैसे में कैसे कॉल ऑप्शंस को SELL कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे आपको कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शंस दोनों अगर आपको एक साथ SELL करना है तो आपको कितना फंड चाहिए होगा, कितना मार्जिन चाहिए होगा, उसमें भी आप कम पैसे में कर सकते हैं। यहाँ पे आपका 34,000 और ज़्यादा नहीं लगेगा, आप बिलो 50,000 कॉल ऑप्शंस और पुट ऑप्शंस दोनों को SELL कर सकते हो। कैसे SELL कर सकते हो, चलिए यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे हम एक रैंडमली सा कोई भी उठाते हैं, सपोर्ट लेवल जहाँ पे ही बना है, तो सपोर्ट लेवल आपका कहाँ पे बनता हुआ दिख रहा है, सपोर्ट लेवल जो बना है वो आपका 16,000 करीब है, या नहीं तो इससे नीचे आप 15,600 ले सकते हैं, दोनों में से कोई भी ले सकते हैं। हम यहाँ पे रैंडमली 16,000 का ही पुट ऑप्शंस को उठाते हैं और इसी के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ पे हम सेल करते हैं और दोनों को एक साथ कंबाइन करके देखते हैं कि यहाँ पे हमें ओवरऑल कितना मार्जिन लग रहा है। तो यहाँ पे हम निफ्टी के 16,000 के पुट ऑप्शंस को ऐड कर रहे हैं और उसको हम क्या करेंगे, उसको हम यहाँ पे सेल करेंगे। कौन सा एक्सपायरी वाला, सेम एक्सपायरी ट्वेल्थ मंथ वाले एक्सपायरी के 16,000 के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम इसको क्या करेंगे, सेल करेंगे। तो यहाँ पे हम इसको ऐड कर दिए। अब देखिए वापस से आपका यहाँ पे जो मार्जिन लग रहा है कितना लग रहा है, 93,000 करीब यहाँ पे मार्जिन लग रहा है। तो यहाँ पर से हम क्या करेंगे, इस मार्जिन को कम करेंगे। कैसे कम करेंगे, इसके लिए हम वापस से क्या करेंगे, इससे नीचे वाला पुट ऑप्शंस को हम क्या करेंगे, बाय करेंगे। यानी यहाँ पे हम 15,600 या फिर 15,700 के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम बाय करते हैं। यहाँ पे अब हम निफ्टी के 15,600 के पुट ऑप्शंस को बाय करते हैं। यहाँ पे देखिए क्या है, ट्वेल्थ मई वाला है, 15,600 के पुट ऑप्शंस को यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम बाई कर रहे हैं, जिसका प्राइस है थर्टीन रुपीज़ करीब। अब यहाँ पे हम वापस से बाई कर दिए। अब यहाँ पे देखिए टोटल मार्जिन कितना लग रहा है, वापस से आपका 50,000 के करीब टोटल मार्जिन लग रहा है। और यहाँ पे हमने क्या किया, एक आपका कॉल ऑप्शंस को सेल किया, दूसरा आपने पुट ऑप्शंस को भी सेल किया है। यानी यहाँ पे हम दो दो चीज कर रहे हैं, कॉल ऑप्शंस को भी सेल कर रहे हैं, पुट ऑप्शंस को भी सेल कर रहे हैं, फिर भी मेरा मार्जिन 50,000 के ही करीब लग रहा है। तो यहाँ पे आपने देखा कि कैसे अब मार्जिन जो मुझे लग रहा है वो 50,000 करीब ही मार्जिन लग रहा है। यानी हम 50,000 के मार्जिन में क्या कर रहे हैं, यहाँ पे हम दो दो काम कर रहे हैं। हम यहाँ पे कॉल ऑप्शंस को भी सेल कर रहे हैं और यहाँ पे हम पुट ऑप्शंस को भी सेल कर रहे हैं। इसके साथ हमने क्या किया, एक हमने एक कॉल ऑप्शंस को बाई कर लिया है और एक पुट ऑप्शंस को बाई कर लिया जिसका प्रीमियम बहुत कम है। यानी यहाँ पे अब ओवरऑल मुझे प्रॉफिट कितना मिलेगा, हम यहाँ पे सेल साइड की तरफ जा रहे हैं, जो प्रीमियम है वही मुझे प्रॉफिट मिलेगा। यानी पहला से मुझे 10 पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा, दूसरा से मुझे यहाँ पे आप हटा भी दीजिए तो लगभग आपका 30 पॉइंट के करीब प्रॉफिट मिलेगा। दोनों को अगर हम ऐड कर दें तो यहाँ पे मुझे ओवरऑल 40 पॉइंट का प्रॉफिट मिलेगा। और जस्ट मुझे कितना का नुकसान हुआ, 20 पॉइंट का नुकसान हुआ है और उसके बदले मेरा मार्जिन कितना कम हो गया, लगभग वन थर्ड मार्जिन कम हो गया। जहां पे मुझे डेढ़ लाख का मार्जिन लगता वहां पे वही काम हम पचास हजार में कर रहे हैं। तो इस तरीके से आप कम पैसे में ऑप्शंस को सेल कर सकते हैं और ये शॉर्टकट है, ये चीज़ आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और यहाँ पे एक और तरीका है कि आप कैसे कम पैसे में सेल कर सकते हैं। यहाँ पे आपको जो सीरियल वाइज ट्रेड कैसे लेना वो भी आपको समझ में आना चाहिए। तो यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको बाई साइड की तरफ जाना है। तो सबसे पहले अगर आप कॉल ऑप्शंस को सेल करना चाहते हैं तो उससे पहले आपको कॉल ऑप्शंस को बाई करना होगा। सबसे पहले आप 17,400 के कॉल ऑप्शंस को बाई कर लीजिए। सबसे पहला ट्रेड आपको ये एग्जीक्यूट करना है। उसके बाद आपको इसी का कॉल ऑप्शंस आपको सेल करना है, यानी सेल करना है तो आप 17,000 के कॉल ऑप्शंस को सेल करेंगे। यानी दूसरा ट्रेड आप सेल वाला एग्जीक्यूट करेंगे। पहला बाय वाला एग्जीक्यूट कर लिया, दूसरा सेल वाला। तो इस तरीके से आप मार्जिन कम लगेगा। लेकिन अगर आप पहले सेल करोगे तो सबसे पहले आपको मार्जिन मांगेगा 80,000, वो अगर आपके अकाउंट में नहीं होगा तो नहीं हो पाएगा।
आपके अकाउंट में फिफ्टी थाउजेंड ही है, फिर भी आप ये काम कर सकते हो। पहले आप बाई कर लो, उसके बाद आप सेल कर लो। सिमिलरली नीचे करना चाहते हो तो यहाँ पे भी सबसे पहले आप बाई करो और उसके बाद आप सेल वाला ट्रेड एग्जीक्यूट करो। तो इस तरीके से आप कम मार्जिन में ऑप्शंस को सेल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे आप कम मार्जिन में ऑप्शंस को सेल कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको क्लियर हो गया होगा कि कैसे आप कम पैसे में ऑप्शंस को सेल कर सकते हो। और यहाँ पे अगर आप Zerodha, एंजल या फिर Upstox इन तीन को प्रेफर करोगे तो आपके लिए बहुत सारा बेनिफिट मिल जाएगा, क्योंकि उनका जो प्लेटफॉर्म है वो बहुत ज़्यादा यूजर फ्रेंडली है। इन तीनों में से किसी में Demat account नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, उस लिंक पे क्लिक करके आप इन तीनों में Demat account ओपन कर सकते हो। सो उम्मीद करते हैं कि हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।